वजन कम होने का नाम नहीं ले रहा है तो आपको ये आयुर्वेदिक टिप्स अपनाने होंगे। मक्खन की तरह आपकी जो चर्बी है वो पिघलकर बाहर निकल जाएगी। ये आयुर्वेदिक जो टिप्स हैं बहुत ही ज्यादा कारगर हैं। यदि आपको कई बीमारियों ने घेर रखा है, घंटों ज्यादा जिम करने के बाद भी आप खूब ज्यादा पसीना बहा रहे हैं, उसके बाद भी आप अपना वजन कम नहीं कर पा रहे हैं, तो यह आपके लिए बहुत ज्यादा चिंता का विषय है। क्योंकि इस समय आप यदि अपना वजन कम नहीं कर पा रहे हैं तो इसकी वजह से आप डायबिटीज की समस्या, कोलेस्ट्रॉल की समस्या, स्ट्रोक का खतरा और इनफर्टिलिटी जो समस्या है उसके शिकार भी आप काफी होने की संभावना है। तो ओवरवेट की समस्या के सॉल्यूशन के लिए आपको ये जरूरी टिप्स हैं, ये आपको फॉलो करने होंगे। इनको यदि आप फॉलो करते हैं तो कोई भी इंसान अच्छे से इनका पालन करे तो अपने वजन को बहुत ही आसानी से घटा सकता है। तो आज हम इसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इंफॉर्मेटिव होने वाली है, इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अंत तक जरूर देखें। और वीडियो में बताई गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, साथ में अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करिएगा और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिएगा बिना देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो ये आपको वीडियो बहुत ही ज्यादा नया सिखाने वाली होने वाली है। बेसिकली हर इंसान का जो बॉडी का फैट का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो बिल्कुल अलग-अलग होता है और स्पेशली जो महिलाएं होती हैं, महिलाओं में थाई के आसपास का एरिया, हिप्स का जो एरिया है, वहां पर फैट का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, फैट का जो डिपोजिशन है वो बहुत ज्यादा होता है। और यदि हम पुरुषों के बारे में बात करें तो पुरुषों में पेट के आसपास और पेट में ही सबसे ज्यादा चर्बी का जमावड़ा होता है। तो इस तरह से महिलाओं और पुरुषों में दोनों में बॉडी फैट का डिस्ट्रीब्यूशन अलग-अलग होता है और ये बहुत ज्यादा मैटर करता है कि आप अपना weight loss journey को शुरू कर रहे हैं तो आपको कैसे और कौन से टिप्स को फॉलो करना चाहिए। तो मोटापा घटाने के आयुर्वेदिक रामबाण जो टिप्स हैं, यदि आप उनको रेगुलरली फॉलो करेंगे तो आप अपना वजन आसानी से कम कर सकते हैं। सबसे पहले आप दिन की शुरुआत आप नींबू पानी से आप कर सकते हैं। गुनगुने पानी में नींबू डाल लीजिएगा और ये आपकी फैट बर्निंग के लिए बहुत ही बेहतर आयुर्वेदिक उपचार होता है। इसमें मौजूद जो कंटेंट होते हैं वो आपके एक्स्ट्रा फैट को कम करने में काफी ज्यादा मददगार होते हैं, आपकी बॉडी को डिटॉक्स करते हैं और weight loss करने में काफी ज्यादा मददगार होते हैं। इस तरह से आप अपने दिन की शुरुआत जो करें वो नींबू पानी से करें।
और नेक्स्ट आप खाने में सलाद की जो मात्रा है उसको बढ़ाकर रखें, ज्यादा मात्रा में आप सलाद खाएं, क्योंकि इसमें जब सलाद आप ज्यादा खाते हैं फाइबर इसमें भरपूर मात्रा में होता है, जो कि आपकी एक्स्ट्रा फैट को कम करने में काफी ज्यादा मददगार होता है, आपकी बॉडी को डिटॉक्स करते हैं। इसलिए जितनी मात्रा में हो सकता है ज्यादा से ज्यादा आपको सलाद का इस्तेमाल करना चाहिए। और मैं रिकमेंड करूंगा कि अपनी बॉडी का टेन आपको सलाद का इस्तेमाल पर डे करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल यदि आपका 50 किलो वजन है तो 50 into ten equal to five hundred gram salad आपको पर डे अपनी बॉडी वेट के अनुसार खाना चाहिए। और यदि आपका वजन 70 किलो है तो 70 इंटू टेन इक्वल टू सात सौ ग्राम, तो आपको पर डे 700 ग्राम सलाद जरूर खाना चाहिए यदि आप अपनी एक्स्ट्रा फैट को कम करना चाहते हैं। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, रात को सोते समय आपको जो रोटी है, चावल है, इनके खाने से बचना चाहिए, क्योंकि दोनों में ही काफी ज्यादा मात्रा में हाई कोलेस्ट्रॉल होता है, जो कि आपकी मेटाबॉलिक रेट को बहुत ज्यादा स्लो डाउन कर देता है, जिसकी वजह से आपका वेट बढ़ना शुरू हो जाता है। इसलिए कोशिश करें आप डिनर अगर कर रहे हैं तो डिनर में रात को सात बजे के बाद तो आपको बिल्कुल भी चावल और रोटी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यदि आप इनका इस्तेमाल करना चाहें तो लगभग चार पांच बजे ही आपको इनको खा लेना चाहिए। और नेक्स्ट आपको सारा दिन खूब ज्यादा पानी का इस्तेमाल करना है। यदि आप पानी ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तो बॉडी में वाटर रिटेंशन जो होता है वो बहुत कम होता है, जिसकी वजह से आप काफी हद तक weight loss कर सकते हैं। इसलिए पानी खूब ज्यादा मात्रा में पीजिए। नियमित रूप से आपको एक गिलास पानी लेना है और उसमें वन फोर्थ चम्मच आपको दालचीनी मिलानी है। इस पानी को फिर आप उबाल लीजिएगा और जब हाफ आधा रह जाए, आधा रहने के बाद इसमें एक चम्मच शहद मिलाकर रेगुलरली पीने से ये वजन को कम करने में काफी ज्यादा मददगार होता है। आप रात को सोते समय एक आयुर्वेदिक चीज त्रिफला का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको रात को सोते समय आपको एक गिलास गर्म पानी करना, तेज गर्म पानी करना है और उसमें आपको एक चम्मच त्रिफला डाल दीजिएगा और उस पानी को धीरे धीरे पर ठंडा होने दें और जब वो गुनगुना रह जाए फिर आप उस पानी को पी लीजिएगा। ये आपके weight loss करने में बहुत ही बेस्ट आयुर्वेदिक तरीका होता है। इसको आप रेगुलरली बिना रुके इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको अपनी डाइट में प्रोटीन रिच जो फूड है उसका इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा करना बहुत ज्यादा बेहतर होता है। बेसिकली क्या होता है कि जब आप प्रोटीन रिच डाइट का इस्तेमाल करते हैं, ये जो फूड होता है ये धीरे धीरे इसका पाचन होता है और धीरे धीरे पाचन होगा तो आप ज्यादा देर आपका पेट भरा हुआ महसूस होगा, आप ओवर ईटिंग के शिकार नहीं होंगे, जो कि weight loss करने में काफी ज्यादा मददगार होता है। साथ में जो प्रोटीन होती है ये हमारी मांसपेशियों को बनाने का काम करती है, जो टूट फूट है मांसपेशियों में उसकी मरम्मत करने का काम करती है।
और इस तरह से आप अपनी डाइट में जो प्रोटीन रिच फूड है उसका इस्तेमाल करना चाहिए। यदि आप weight loss करना चाहते हैं तो प्रोटीन रिच फूड आपके लिए एक बेहतर विकल्प हो सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, आपको बुरी आदतें छोड़नी चाहिए, जैसे कि खाना खाने के बाद बहुत से लोग मीठा खाना शुरू कर देते हैं, वो आपको छोड़ना होगा। खाने के साथ बहुत से कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल करते हैं और रात में देर से खाना खाना भी आपको वेट काफी ज्यादा बढ़ा सकता है। इन बुरी आदतों को आपको छोड़ना होगा और अपनी जीवन शैली में एक सकारात्मक बदलाव आपको करने की जरूरत है। हमेशा स्वस्थ रहें, खुश रहें और फिट रहने के लिए ही खाएं। योग करें, मेडिटेशन करें और सही समय पर सही मात्रा में खाना खाएं। तो इस तरह से यदि सकारात्मक बदलाव अपनी जीवन शैली में करेंगे तो ये भी आपके weight loss करने में काफी ज्यादा मददगार होता है। तो इस तरह से ये एक छोटी सी वीडियो थी जिसमें मैं आपको weight loss tips के बारे में बता रहा था। यदि आप इनको रेगुलरली इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा और आपका जो वेट है वो भी कम होना शुरू हो जाएगा। और weight loss के संबंध में मैं पहले भी बहुत सी वीडियो बना चुका हूं, आप चाहें तो मेरी वीडियोस में जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं और एक प्ले लिस्ट भी बनी हुई है जो कि weight loss से संबंधित है, आप उनको देखेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियोस होने वाली हैं। आप घर बैठे अपना जो weight loss आसानी से कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो में बताई गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी है और आप मेरे YouTube channel पर पहली बार आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो फिलहाल यहां तक वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आप Ayurvedic medicine for weight loss जानना चाहते हैं तो आपको ये ऊपर वाली वीडियो देखनी चाहिए और आयुर्वेदिक weight loss tea के लिए आपको ये नीचे वाली वीडियो देखनी चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक आप सभी को मेरा नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।